कांग्रेस टिकटार्थियों के आवेदनकर्ताओं की लिस्ट में नाम न होने के बावजूद भी क्या सुरजेवाला परिवार से ही होगा कैथल विधानसभा में कांग्रेस का चेहरा? अभी दो दिन पहले कांग्रेस हाईकमान ने हरियाणा विधानसभा में कांग्रेस की सीट से चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर करने वाले टिकटार्थियों की लिस्ट जारी की थी, जिसमें दो टिकटार्थी ऐसे हैं जो हरियाणा विधानसभा में अलग अलग सीटों पर चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं। अब इतने सारे टिकटार्थियों में से 90 सीटों के लिए उम्मीदवारों का चयन करना कांग्रेस हाईकमान के लिए सिरदर्द बन गया है। अब ऐसे में कैथल विधानसभा की सीट पर यहां से छह कांग्रेस टिकटार्थियों ने चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर की है, लेकिन इन सभी टिकटार्थियों में सुरजेवाला परिवार से एक भी नाम शामिल नहीं है। इन छह टिकटार्थियों में सुधीर कुमार मेहता, अनिल कुमार गुप्ता, बलकार क्योड़क, एडवोकेट प्रताप सिंह, सचिन शर्मा और दीपक कुमार का नाम शामिल है। ऐसे में समझा जा सकता है कि ये सभी नाम कांग्रेस हाईकमान के पास हुड्डा गुट की तरफ से ही गए होंगे, लेकिन कांग्रेस हाईकमान के पास कैथल विधानसभा से सुरजेवाला परिवार की तरफ से कोई नाम ना जाना कोई चौंकाने वाली बात नहीं है। सवाल ये खड़ा होता है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में कैथल विधानसभा से कांग्रेस की तरफ से कौन चुनाव लड़ सकता है। इस बात में कोई दो राय नहीं कि कैथल विधानसभा का चुनाव लड़ने के इच्छुक जो छह नाम गए हैं वो randeep surjevala पर एक तरह से दबाव बनाने के लिए हुड्डा गुट की तरफ से कांग्रेस हाईकमान को दिए गए हैं। ऐसे में ये कहा जा सकता है कि सुरजेवाला का गढ़ माने जाने वाले कैथल जिले में हुड्डा गुट विधानसभा चुनाव के मद्देनजर अपने पैर पसारने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहा। अब सवाल उठता है कि सुरजेवाला परिवार से कांग्रेस हाईकमान के पास कोई नाम नहीं गया तो क्या इस बार कैथल विधानसभा से सुरजेवाला परिवार का कोई सदस्य चुनाव नहीं लड़ेगा? इस तरह की बात किसी को भी हजम नहीं हो सकती, क्योंकि ये लगभग तय है कि आने वाले हरियाणा विधानसभा चुनाव में कैथल विधानसभा से कांग्रेस का प्रत्याशी सुरजेवाला परिवार से ही होगा। लेकिन अभी ये तय कर पाना मुश्किल होगा कि कैथल विधानसभा से कांग्रेस पार्टी चुनाव खुद randeep surjevala को लड़वाती है या फिर उम्मीदवार रणदीप के लड़के आदित्य सुरजेवाला होंगे। कैथल बैग News की इस पूरी चर्चा में इतना ही। इस पूरे राजनीतिक घटनाक्रम पर कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिए।